ये नब्बे नहीं है नया भारत है। यहाँ घर में घुसकर मारा जाएगा और ये आतंकी मारे जाएँगे तभी तो हिंदू वापस जाएँगे। मतलब आज बता दिया सेना ने, ये नब्बे नहीं, ये नया भारत है। चुन चुन कर मारा है, एक एक को मारा है। और अभी दिलबाग सिंह ने बताया सिर्फ़ एक बचा है, Ashoke Pandit जी, सिर्फ़ एक, बासित, सिर्फ़ एक बचा है, सबको मार दिया जिन्होंने मारा था। Ashoke Pandit.
अमन जी आ, पहली बात तो मैं Jammu Kashmir पुलिस और आर्मी और सीआरपीएफ के सारे जवानों को जो जो हमें बचाने के लिए अपनी जानों जानों को कुर्बान करते हैं और आतंकवादियों से लड़ते हैं उनके लिए उनको बहुत बहुत शुक्रिया अदा और मुबारकबादी देना चाहता हूं कि इन्होंने आज ये तीन आ, लोगों को बहत्तर हुरों से मिलने के लिए भेजा। आ, अमन जी mehbooba mufti के इस तरीके के रिस्पांस को लेकर मुझे नहीं लगता कि कोई भी कश्मीरी हिंदू जैसे सुशील जी बैठे हुए हैं हम लोग हैरान हैं। Mehbooba mufti का बैकग्राउंड क्या है? क्या है ये महिला? या उनके पिता क्या थे? या उनके साथी दूसरे जो नेता हैं वहां पर फारूक अब्दुल्ला जो है उनके बेटे हैं या हुर्रियत कॉन्फ्रेंस है जो भी है इनका बैकग्राउंड क्या है? इनका इतिहास क्या है? इन्होंने कश्मीर में हिंदुस्तान को ब्लैकमेल करते हुए इन्होंने वहां पर आतंकवादियों को पनपाया, उनको पनाह दी, उनको पैदा किया, उनको बड़ा किया, उनको पैसे दिए। आज इनकी समस्या है कि पाकिस्तान इनसे पूछता है, इनको इन, इन पर प्रेशर डालता है कि भाई इतने पैसे हमने आपको दिए हैं, ये आतंकवादी मारे जा रहे हैं, आप कुछ कर क्यों नहीं रहे? ये तो हमारे बच्चे हैं, आप कुछ क्यों नहीं बात कर रहे हैं? आप हमारे खिलाफ हमारे लिए बात क्यों नहीं कर रहे हैं? हमारी पैरवी क्यों नहीं कर रहे हैं? और ये प्रेशर के वजह से जिनके इनके इन्होंने पैसे लिए हुए हैं, उन प्रेशर के वजह से mehbooba mufti ये कहानियां सुनाती है कि आज Rambagh में मारा, उन पर सवाल उठाया। ये सिक्योरिटी फोर्सेस पे ही सवाल उठाएंगी, क्योंकि ये जो आतंकवादी है वो इनके साथी हैं, ये इन्हीं के बच्चे हैं, ये इन्हीं के पाले हुए बच्चे हैं, ये इन्हीं के पैदा किए हुए बच्चे हैं। इन्होंने ये रिस्पॉन्सिबल है साढ़े तीन चार लाख कश्मीरी हिंदुओं का निर्वासन करने का, ये रिस्पॉन्सिबल है कश्मीर के हिंदुओं को, हिंदू के मंदिरों को तोड़ना, तोड़ने का। तो ये आतंकवाद का स्वरूप है, ये आतंकवाद का रिप्रेजेंटेशन करते हैं, ये उनको प्रेजेंट करते हैं अपने आप को।
देखिए ना, आप सोचिए ना उनका क्या हाल है, छोड़िए ना उनको अब।
तो जब इनके घर का आदमी मारा जाता है तो ये दुखी तो होंगे होंगे ना अमन, ये तो दुखी तो होंगे ही होंगे, इनके घर का आदमी मारा जा रहा है,
अशोक भाई, उनका हाल थोड़ा रोने दीजिए। अब आप रोने अब आप रोने पर तो वीटो नहीं लगा सकते ना, उनके आँसू उनको बचा कर रखेंगे थोड़े आँसू। अभी तो आँसू बचा कर रखने हैं, अभी तो और रोना है। अब आप उनको कहें कि आँसू भी ना बहाएँ, वो रोए भी ना, ये थोड़ी ना।
ये इनसिक्योर हो गए।
अब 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 मैं आपसे बात कर रहा हूं, अब हालात बदले हैं ना।
अमन जी,
अब देखिए ना, जिन्होंने हिंदू सिखों को मारा सबका नंबर आ गया ना, सिर्फ़ एक बचा।
अमन जी,
मैं तो बार बार बोल रहा हूं, well done Indian army, Ashoke Pandit, सिर्फ़ एक बासित बचा है। वो भी डिबेट खत्म होने से पहले पहले निपट लेगा मेरे ख्याल से।
बिल्कुल।
वो कितना टाइम है अभी डिबेट में, हमको चालीस मिनट है, वो डिबेट खत्म होने से पहले पहले निपट लेगा वो।
सर,
तो आप कहिए ना बदली हैं चीजें, अब अब बदली हैं चीजें।
अमन जी, वो सिर्फ़ एक नहीं, जितने भी लोग हत्यारे हैं, जितने भी लोग, जितने भी लोग रिस्पॉन्सिबल हैं वहाँ पर हत्याएँ करने के कोई नहीं बचेगा। ये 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 नया भारत है, ये नया कश्मीर है, ये ये वो दिन जा चुके हैं जब इनका राज चलता था, और ये इसलिए फ्रस्ट्रेटेड है।
और ये नब्बे का दौर नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट ये है, ये नब्बे वाला भारत नहीं है।
अमन जी, अमन जी, ये इसलिए फ्रस्ट्रेटेड हैं, ये इसलिए तकलीफ़ में इनके हाथ से सत्ता जा चुकी है, ये आतंकवादियों को नहीं बचा सकते हैं, ये अपने अपने पैरवियों को क्या बोलेंगे, ये अपने आकाओं को क्या जवाब देंगे। इनकी तकलीफ़ यही है, ये फ्रस्ट्रेटेड है और तकलीफ़ में है कि हम अपने लोगों को बचा नहीं पाएँगे, इसीलिए बार बार 370 हटाओ, 35 जो है उसको वापस ले आओ। ये क्यों हटाया आपने? अरे इन्होंने कहा था ना, फारूक अब्दुल्ला ने कहा था कि जिस दिन 370 हटेगा हम यहाँ पर खून की नदियाँ बहेंगी।
ना जब ये ये शाजिया से पूछ लेते हैं ना, ये शाजिया इल्मी, शाजिया इल्मी mehbooba mufti, ये मैं शाजिया इल्मी से पूछ लेता हूं।
कौन सी खून की नदियाँ बहेंगी यहाँ पे?
शाजिया इल्मी, mehbooba mufti आपको धमकी दे रही है देश को, भारत को, कि अगर कश्मीर को साथ रखना है ना तो 370 और कश्मीर का मसला हल कर लो।
जी।
कश्मीर उनकी जेब में है, मतलब वो कह रही है कश्मीर को अपने साथ रखना है तो हल कर लो।
जी।
जी जी।
बिल्कुल, जैसा कि अभी भी सुशील भाई और अशोक जी ने कहा, अशोक भाई ने, तो वाकई में वो पैरवीकार बनी हुई है इस वक्त पाकिस्तान की, आईएसआई की, दहशतगर्दों की। और इस बात को लेकर बड़ा अफसोस हो रहा है क्योंकि इतने साल रही इसी बसी भारत में और बाकायदा कॉन्स्टिट्यूशनल और संवैधानिक पदों पे रही, उनके पिता भी रहे, बाकायदा हुक्म हुक्म किया, मतलब राज्य किया उन्होंने। तो बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इतने बुरे दिन आ गए हैं महबूबा जी के कि उनको ये कहना पड़ रहा है। और जैसे कि कहा गया पहले भी, इस पर हैरानी नहीं हुई, लेकिन वाकई में आज का दिन है वेल डन इन आर्मी को कहने का, पुलिस को कहने का, उनके परिवार वालों को कहने का। और हम सब लोग ना सिर्फ शुक्रगुजार हैं बल्कि नतमस्तक हैं कि इतने इतनी बड़ी कामयाबी हुई है आज। जिस तरह से बातें उठ रही हैं अभी वादी में, जैसे कि आपने कहा mehbooba mufti बोल रही हैं,
लेकिन वो कह रही है कश्मीर को साथ रखना है तो 370 370 बहाल करो, कश्मीर को रखना है ना साथ, वो ये कह रही हैं।
देखिए इतने सालों से जब जब ये टेम्पररी प्रोविजन, अस्थायी प्रोविजन जो रहा है, तब क्या कश्मीर साथ में था? आतंकवाद तो हम अस्सी के दशक से देख रहे हैं क्या कुछ हो रहा है। तो मतलब आप, आप मैं और और ये जो है ये पूरी तरह से इरिवर्सिबल एक ऐसी चीज है। तो mehbooba mufti चाहे जितनी भी धमकी दें, जो उनको करना है वो करें, जो किसकी पैरवी उनको करना है वो करें।
ठीक,
मतलब मुझे तो अब शर्म सी आती है कहकर कि आ, आ, वो हमारे देश की चीफ मिनिस्टर रह चुकी हैं, चीफ मिनिस्टर की बेटी रह चुकी हैं, और वाकई में एक एक सोच है, एक जहनियत है।
आपके साथ गठबंधन में रह चुकी हैं, ये भी ये भी ये भी ये भी बोलिए, आपके साथ अलायंस में रह चुकी हैं शाजिया जी,
जी बिल्कुल बिल्कुल एक बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। एक हंग असेंबली, एक हंग असेंबली, एक हंग असेंबली में जब कोई जब जब भी वहां पे सरकार होना जरूरी था, तो एक सरकार बनाना जरूरी था, बजाय कि वहां पे कोई सरकार ना हो। तो सारी कोशिशों के बावजूद और वहां पे उसके बनने के बावजूद वो ऐसी बात कह रही हैं, तो साफ जाहिर है।
और अब आपको शर्म आ रही है कि आपने इनके साथ सरकार बनाई थी।
लेकिन एक और बात भी है कि भारत भारत नहीं नहीं, शर्म की कोई बात नहीं, वहां पे हंग असेंबली थी, वहां पे सरकार जरूरी थी। जाहिर सी बात है, हम चाहते हैं कि भारत की संवैधानिक तौर पर सवाल बने।
अच्छा, दोबारा ऐसा कुछ फंसेगा तो दोबारा हाथ मिलाएंगे क्या? मतलब दोबारा ऐसा कुछ हंग असेंबली फंसेगा तो फिर सरकार बनाएंगे उनके साथ?
नहीं, क्यों दोबारा? आपको लगता है, आपको आपको लगता है कि इसकी गुंजाइश है? आपको लग, आपको लगता है इसकी गुंजाइश है?
नहीं, मुझे तो पहले भी नहीं लग रही थी गुंजाइश mehbooba mufti के साथ हाथ मिलाने की,
आपको लगता है कि सरकार पूरा गठबंधन कैसे टूटा?
गुंजाइश गुंजाइश तो पहले भी नहीं थी
पहले भी मिला लिया,
नहीं नहीं, आपको
शाजिया जी,
गुंजाइश तो पहले भी नहीं थी ना शाजिया जी।
आपको आपको जो जिस तरह से आपको जिस तरह से
शाजिया जी, गुंजाइश तो तब भी नहीं थी, पहले भी नहीं थी गुंजाइश।
बोलने देते हैं उनको, बोलिए शाजिया।
नहीं नहीं, आप ही उस पार्टी से बात कर रहे हैं जिसने आर्टिकल 370 को हटाया है। आप ही उस पार्टी को कह रहे हैं जिसने वो पक्का इरादा किया था, किसी की हिम्मत तक नहीं थी, कोई सोच भी नहीं सकता था, किसी के फरिश्तों को खबर तक नहीं थी कैसे हुआ, क्यों हुआ। और पूरी पूरी दुनिया के सामने इसका हमने ऐलान किया और किस तरह से करके दिखाया। आज तक सकते में है और आज तक बयान के बयान दे रही हैं।
देखिए, लेकिन आज एक चीज अच्छी है कि माजिद हैदरी भी मुस्कुरा रहे हैं आज। आज माजिद हैदरी भी मुस्कुरा रहे हैं, उनके चेहरे की मुस्कान है, आज वो भी खुश हैं कि आतंकी मारे जा रहे हैं, आतंकी मारे जाएंगे तभी तो हिंदू वापस आएंगे।
अच्छी
देखिए चेहरे पर मुस्कान देखिए।
अच्छी बात है।
करिए सर, सेना को सलाम, वेल डन इंडियन आर्मी, मैं सैल्यूट कर रहा हूं, नमन कर रहा हूं, वहां से कश्मीर से करिए। स्वागत है आपका सर माजिद भाई।
जी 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 अमन भाई, बिल्कुल आज आज बहुत आज बहुत खुशी का दिन है, केवल भारतीय सेना को नहीं, मैं हर देशवासी को आज मुबारकबाद देता हूं, बधाई देता हूं कि आज हमारे देश में एशिया के सबसे बड़े एयरपोर्ट रखने की नींव रखी गई है। बहुत खुशी का दिन है, मैं खुश हूं आज। लेकिन जब आप बात करेंगे जो कश्मीर का मामला है जिसपे आप भारतीय सेना को बधाई दे रहे हैं, सबसे पहले मैं आप लोगों को सबों को करेक्ट कर दूं कि श्रीनगर में, श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में जो भी एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशन होता है उसमें इंडियन आर्मी का हाथ नहीं होता, सिर्फ jammu kashmir पुलिस और सीआरपीएफ करती है। लेकिन फिर जो ये आप कहते हैं कि सजा दी गई आतंकियों को, देखिए सजा देने का काम केवल और केवल।
अब तो पुलिस को।